हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि कंप्यूटर क्या होता है। तो आजकल सभी लोगों ने देखा होगा, आपने भी देखा होगा कि कंप्यूटर होता क्या है। अगर नहीं देखा तो भी कोई बात नहीं है। इसमें आप अगर आप गए होंगे, जैसे मान लीजिए कोई फॉर्म भरने के लिए एग्ज़ाम के लिए जाते हैं, या कोई गवर्नमेंट का चालान भरना है, कोई रसीद कटाना होता है, या आधार कार्ड बनाने जाते हैं, तो कंप्यूटर के ज़रिए आपका आधार कार्ड बना देता है, फ़ोटो खींचता है और पूरा आइडेंटिटी कार्ड वगैरह बन जाता है। ओके, तो आपने देखा होगा या टीवी में देखे होंगे कंप्यूटर यूज़ करता है, या फिर आ, आ, क्या कहते हैं न्यूज़ चैनल वगैरह में कंप्यूटर देखे होंगे लोग यूज़ करते हैं। तो आप आ, देखे होंगे शायद कंप्यूटर, लेकिन अगर आप कंप्यूटर का भी जानने का मौका नहीं मिला कि कंप्यूटर होता क्या है, कंप्यूटर काम कैसे करता है, तो उन लोगों के लिए मैं वीडियो बनाना चाह रहा हूँ ताकि एक साक्षरता हो कंप्यूटर के बारे में कि कंप्यूटर क्या है, कैसे सब कुछ होता है कंप्यूटर में। ओके, तो सबसे पहले देखेंगे कि कंप्यूटर देखने में कैसा लगता है। आप पहले भी देखे होंगे तो मोटा मोटी ऐसा होता है कंप्यूटर देखने में। ओके, इसमें देखिए क्या है, सबसे पहले जो सबसे पहले जिस पे ध्यान जाएगा आपका वो है इसमें मॉनिटर है। ये जो पार्ट है जो स्क्रीन, टीवी स्क्रीन जैसा लगता है देखने में, तो इसका इसको कहते हैं मॉनिटर। ओके, मॉनिटर कहते हैं इसको, Hindi में भी लिख देते हैं मॉनिटर। ओके, ये हो गया मॉनिटर, मतलब टीवी स्क्रीन जैसा लगता है देखने में। आप इसको टीवी स्क्रीन जैसा ही समझ लीजिए, नाम उतना याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बेसिक खाली आइडिया होना चाहिए। दूसरा चीज़ क्या आपका ध्यान जाएगा, कीबोर्ड, जिससे जिसमें कि टाइप करते हैं। इसमें टाइप करिएगा तो स्क्रीन पे कुछ कुछ दिखेगा। कीबोर्ड कैसे लिखते हैं, K E Y B O A R D, keyboard. Hindi में लिख देते हैं यहाँ पे की बोर्ड, कीबोर्ड हो गया। ओके, कीबोर्ड में क्या होता है, टाइप करिएगा तो स्क्रीन पे कुछ कुछ दिखेगा। ये जो छोटा सा चीज़ है इसको कहते हैं mouse, mouse, M O U S E, mouse. Hindi में कैसे लिखेंगे, माउस। ओके, ये हो गया माउस। और माउस से क्या होता है, माउस को पकड़ के घुमाइएगा तो स्क्रीन पे जो कर्सर है वो एक पॉइंटर टाइप का होता है, छोटा सा पॉइंट, वो आगे पीछे घूमता है। ओके, और चौथा चीज़ क्या है, ये जो डब्बे जैसा लगता है देखने में, इसको कहते हैं cpu। Hindi में लिखेंगे C P U। Okay, C P U का मतलब होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। इसको जानने की ज़रूरत नहीं, वैसे लिख देता हूँ मैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग unit, okay, central processing unit. समझिए computer का जो दिमाग है, जो ब्रेन है, जहाँ पे सारा कैलकुलेशन, सारा जितना भी एडिशन सब्ट्रैक्शन या कोई भी काम computer का हो रहा है वो cpu के अंदर ही इसी एरिया में हो रहा है। ओके, बाकी चीज़ क्या है, computer से टाइप कीजिए और यहाँ पे स्क्रीन पे दिखेगा, या माउस को घुमाइएगा तो क्लिक कर सकते हैं सब। तो लेकिन जो चीज़ काम हो रहा है वो computer के cpu के अंदर ही हो रहा है। cpu को कह सकते हैं computer का ब्रेन है ये। ओके, ब्रेन यही है, समझिए ब्रेन, सारा चीज़ यहीं पे होता है। ओके, ये हो गया। तो computer क्या है बेसिकली, आप सोचेंगे कि computer क्या हुआ, ये तो अलग अलग चीज़ हो गया। तो ये जो पूरा ये सब कुछ मिला के computer हो गया, चारों चीज़ मिला के समझिए computer हो गया। ओके, ऐसा नहीं है कि computer में सिर्फ चार चीज़ होता है, किसी किसी computer में कुछ और भी हो सकता है। जैसे कहीं पे देखेंगे प्रिंटर होता है या कुछ और, जैसे कैमरा लगा हुआ रहता है, आपका आधार कार्ड में जाएगा तो कैमरा लगा रहता है, वो भी computer का पार्ट हो सकता है। ठीक है, लेकिन एक चीज़ जैसे किसी किसी computer में मॉनिटर नहीं होगा, ऐसा भी हो सकता है। किसी computer में माउस नहीं होगा, किसी computer में कीबोर्ड नहीं होगा, ऐसा हो सकता है। लेकिन cpu को तो होना ही होना है, बिना cpu का computer नहीं हो सकता। तो computer में cpu होना बहुत ज़रूरी है। ओके, ज़रूरी नहीं मतलब अनिवार्य है, बिना cpu के computer हो ही नहीं सकता। ओके, अब देखिए computer क्या हुआ फिर। computer हुआ एक सिस्टम, ये कलेक्ट, एक जो ये चारों चीज़ का मिला के बना computer, समझ गए। computer कोई एक चीज़ नहीं है। computer क्या करता है, आपका इनपुट लेता है, आपका जो आप कुछ इन्फॉर्मेशन डालते हैं computer में वो लेता है और फिर क्या करता है वो स्क्रीन पे दिखाता है, और उस आप जो computer में इनपुट दिए उसको प्रोसेस करता है। प्रोसेस मतलब जैसे ऐड करने बोले, सब्ट्रैक्ट करने बोले या वीडियो प्ले करने बोले, तो वो सब काम computer करता है। वो सब काम आपके इंस्ट्रक्शन यानी आपके आपके कमांड पे वो करता है, आप जो कहे उसको फॉलो करेगा, उसको करेगा वो। ओके, यही है computer का काम। और computer एक सिस्टम है, computer एक चीज़ नहीं है कोई। computer ऐसा नहीं कि ये माउस computer है या मॉनिटर एक computer नहीं, सब कुछ मिला के computer बना है। ओके, और देखिए आजकल लैपटॉप भी आप देखे होंगे, लैपटॉप आजकल ज़्यादा चलता है क्योंकि इसको ले जाना इधर उधर कहीं पे भी मूव करना आसान है, बैग में आप पीछे लटका के ले जा सकते हैं इसको। ओके, और जैसे इंटरनेट वगैरह पे आप अगर टिकट बुक करने गए होंगे साइबर कैफ़े वगैरह में, तो बहुत जगह आजकल लैपटॉप भी रखते हैं। ओके, तो लैपटॉप में बोलिएगा कि इसमें तो चार चीज़ दिख नहीं रहा है, ऐसा आपको लग सकता है, लेकिन इसमें भी चार चीज़ है। देखिए ये जो सामने दिख रहा है स्क्रीन, स्क्रीन तो आपको आराम से दिख गया होगा, यही है मॉनिटर आपका। ओके, ये हो गया मॉनिटर। ओके, इसको लिख देते हैं Hindi में मॉनिटर। ओके, और ये कीबोर्ड भी आपको आसानी से दिख गया होगा, ये कीबोर्ड है इस पर आप टाइप कर सकते हैं। ओके, ये देखिए कीबोर्ड हो गया। अब बोले ये ध्यान से देखिएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या होता है, अगर आप सामने से देखे होंगे लैपटॉप तो यहाँ पे टाई टच करने वाला होता है। यहाँ पे टच करिएगा तो माउस एकदम माउस जैसा काम करता है, लेकिन हाथ से टच करके आप इस पर हाथ से ऐसे घुमाइएगा तो इस कंप्यूटर पे स्क्रीन पे माउस वाला जो होता है पॉइंटर वो घूमेगा, समझ गए। तो इसको यही है माउस इसका, समझ गए, इसको कहते हैं माउस, माउस कह सकते हैं इसको, माउस। लेकिन लैपटॉप के टर्म में इसको टच पैड भी कहा जाता है, टच पैड, टच पैड भी कह सकते हैं इसको। माउस कहिए, आपको कोई एकदम एग्जैक्ट एकदम पक्का पक्की नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ये मैं सिर्फ इसलिए बना रहा हूँ कि आपको एक जानकारी हो कि कंप्यूटर होता क्या है। ओके, अब मैंने तीन चीज़ तो दिखा दिया, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो cpu जो है वो तो इसमें दिख ही नहीं रहा कहीं पे, वो डब्बा जैसा जो पीछे था, देखिए यहाँ पे देखिए मॉनिटर दिख गया, कीबोर्ड दिख गया, माउस दिख गया, लेकिन ये सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो है, जो ब्रेन है कंप्यूटर का, वो तो दिख ही नहीं रहा उसमें। तो ब्रेन क्यों नहीं दिख रहा है? क्योंकि ये जो है नीचे का एरिया में होता है। ये जो एकदम नीचे से समझिए, लैपटॉप के नीचे का एरिया में होगा ना, वहीं पे cpu होता है। ओके, cpu, ओके, cpu हो गया नीचे का एरिया में। ये पूरा यहाँ से यहाँ तक होता है, पूरा इस एरिया में, लेकिन नीचे होता है, ऊपर नहीं, ऊपर तो कीबोर्ड है। ओके, तो देख लिए, लैपटॉप भी देख लिए और कंप्यूटर भी देख लिए। अब देखिए क्या है, आप देखे होंगे कि कंप्यूटर में क्या लगा हुआ था, कीबोर्ड लगा हुआ था और माउस लगा हुआ था। कीबोर्ड और माउस, माउस में एक खास बात क्या है दोनों में, कि दोनों क्या है, input device. Input device, input device मतलब जब आप कंप्यूटर पर टाइप करते हैं तो कंप्यूटर उस इंफॉर्मेशन, कंप्यूटर के अंदर वो इंफॉर्मेशन चले जाता है। ओके, माउस में जब आप क्लिक करते हैं तो कंप्यूटर के अंदर वो इंफॉर्मेशन चले जाता है। जब इंफॉर्मेशन कंप्यूटर के अंदर जा रहा है तो उसको कहते हैं input-device. इन मतलब अंदर, तो कंप्यूटर के अंदर जब इंफॉर्मेशन जा रहा है तो input-device हो गया। अब बोलिए कि माइक कैसे input-device है। माइक जो है, जब आप माइक में बोलते हैं तो आवाज़ आपका अंदर चले जाता है, आपके मुंह से आवाज़ निकला और कंप्यूटर के अंदर चले गया, तो इसलिए माइक भी input-device है। कैमरा input-device कैसे है? कैमरा क्योंकि आप कैमरा के सामने खड़ा रहते हैं और आपका पिक्चर वो ले लेता है और पिक्चर कंप्यूटर के अंदर चले जाता है, इसलिए कैमरा भी input-device है। स्कैनर क्या है? स्कैनर क्या होता है आपको बताते हैं। ये देखिए यहाँ वाइट, ये जो वाइट कलर का एरिया दिख रहा है, यहाँ पे क्या होता है, पेपर रखिए, उसमें पेपर में कुछ भी लिखा रहेगा तो स्कैनर क्या करेगा, इसमें एक बटन दबाइएगा तो क्या होगा, कंप्यूटर के अंदर वो पेज का पूरा पेज का प्रिंट आउट जैसा अंदर में दिखेगा, लेकिन वो प्रिंट नहीं है, कंप्यूटर के अंदर वो डिजिटल फॉर्म में कंप्यूटर के अपने फॉर्मेट में वो अंदर स्टोर हो गया, सेव हो गया, समझ गया। तो स्कैनर भी एक तरह का input-device है, क्योंकि आप एक पेपर रखे और उसका पेपर पे जो चीज़ लिखा हुआ था वो कंप्यूटर उसको अपने अंदर ले लिया, सारा जानकारी ले लिया। जब कंप्यूटर जानकारी लेता है आपसे, यानी आप कंप्यूटर को जानकारी दे रहे हैं, तो वो input-device हुआ। ओके, इनपुट मतलब अंदर, मतलब कंप्यूटर के अंदर जा रहा है तो इनपुट हुआ। उसी तरह जब कंप्यूटर से कोई इन्फॉर्मेशन, कोई जानकारी बाहर आ रहा है तो वो output-device हो गया। जैसे सबसे पहला एग्जाम्पल क्या हुआ, मॉनिटर। ये जो मॉनिटर है, ये मॉनिटर output-device कैसे हुआ? क्योंकि आप उसको देख रहे हैं, कंप्यूटर आपको वो चीज़ दिखा रहा है, जैसे फोटो दिख रहा है या वीडियो दिख रहा है, या आप टाइप कर रहे हैं तो जो टाइप करते हैं वो दिखता है वहाँ पे, A B C D type कर रहे हैं तो दिख रहा है। जब आप टाइप कर रहे हैं कीबोर्ड से तो कंप्यूटर के अंदर जा रहा है, तो कीबोर्ड हो गया input-device. लेकिन कंप्यूटर जो चीज़ आप टाइप कर रहे हैं उसी चीज़ को आपका कंप्यूटर आपके मॉनिटर पे दिखा रहा है, तो मॉनिटर हो गया output-device. उसी तरह माउस में जब ऐसे घुमाते हैं तो माउस जब हो गया input-device, लेकिन माउस जब दिखा घुमाते तो यहाँ ऊपर में घूमता हुआ दिखता है मॉनिटर पे, तो दिखता कहाँ पे है? मॉनिटर पे, इसलिए मॉनिटर हो गया output device. Speaker output device कैसे है? स्पीकर output-device क्यों है? क्योंकि आवाज़ कंप्यूटर के अंदर से कंप्यूटर के बाहर आवाज़ आ रहा है, आप सुन रहे हैं, तो कंप्यूटर के बाहर जब कोई चीज़ जाता है तो उसका output-device कहते हैं। आउट मतलब बाहर, तो कंप्यूटर के बाहर गया तो आउटपुट हो गया। प्रिंटर output-device कैसे हुआ? प्रिंटर में क्या होता है, आप जैसे रेलवे टिकट बुक कराने गए होंगे तो क्या करता है, आ, माउस पे क्लिक करेगा, प्रिंट एक बटन रहता है उस पर क्लिक कर देगा, तो प्रिंट से प्रिंटर से पेज निकलेगा, उसमें सारा चीज़ लिखा रहेगा। तो कंप्यूटर के अंदर से वो चीज़ बाहर आ रहा है। कंप्यूटर से जब चीज़ बाहर कोई आता है तो output-device हो गया, कंप्यूटर के अंदर कोई चीज़ आ रहा है तो input-device हो गया। ओके, तो ये हो गया बेसिक ढांचा कंप्यूटर का। कंप्यूटर का अलग अलग जो कंपोनेंट है, जो चीज़ से कंप्यूटर बना हुआ है, वो सब चीज़ दिखा रहे थे। एक बार फिर से देख लेंगे। कंप्यूटर क्या होता है, ये एक तरह का सिस्टम है, तीन चार चीज़ को मिल के बना हुआ है। ओके, उसमें क्या होता है, मॉनिटर हो सकता है जिसमें आप टीवी स्क्रीन जैसा है, कीबोर्ड हो सकता है टाइपराइटर जैसा जिसमें टाइप कर सकते हैं, माउस है जिसको कि पकड़ के आप घुमाते हैं और उसमें कोई बटन वगैरह क्लिक कर सकते हैं, मॉनिटर पे दिखेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, कंप्यूटर का ब्रेन, जो ये cpu हो गया। सारा चीज़, सारा प्रोसेसिंग, जितना कैलकुलेशन है, जोड़ घटाव, गुना भाग, वीडियो को प्ले करना है, इंटरनेट पर जाना है, वेबसाइट को खोलना है, सब कुछ कंप्यूटर का cpu के अंदर ही होता है। cpu कंप्यूटर का ब्रेन है। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही। इसका मकसद यही था कि आपको एक कंप्यूटर के बारे में एक एकदम मामूली सा आ, मामूली ढांचा कैसा होता है, उसका मामूली जानकारी कि कंप्यूटर के बारे में क्या होता है कंप्यूटर, उसका जानकारी देना इस वीडियो का मकसद था। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।